Hello students, our topic is community helpers. So last time हमने police officers, doctors and fire fighters किए थे। आज हम librarians, postal workers and teachers लिखेंगे, इनकी रीडिंग करेंगे, ठीक है। So librarians, librarians are community helpers too. They help people find the books they need. They read story to children. They help people use computers to search for books. The library is great place to be. अब आप बच्चों ने एक वर्ड सुना होगा, लाइब्रेरी। लाइब्रेरी क्या होती है? जहाँ पे बहुत सारी बुक्स रखी जाती हैं, ठीक है। आपके स्कूल में भी लाइब्रेरी है, है ना, जहाँ पे बहुत सारी बुक्स हो उस वाले एरिया को, उस वाले रूम को क्या कहते हैं हम? लाइब्रेरी। तो लाइब्रेरी में काम करने वालों को हम कहते हैं लाइब्रेरियन, क्योंकि अगर हम किसी लाइब्रेरी में कोई बुक ढूंढने जाएं तो हमें तो नहीं मिलेगी, है ना, क्योंकि हमें नहीं पता होगा कि कौन सी बुक कहाँ पे रखी गई है। तो वही बुक को सर्च करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे? लाइब्रेरियन की, क्योंकि लाइब्रेरियन ने ही बुक्स रखी होती हैं वहाँ, तो उनको पता होता है, ठीक है। तो वो हमारी वहाँ पे हेल्प करती है हमारी बुक्स को फाइंड आउट करने में, ढूंढने में, ठीक है। और उसके अलावा जो लाइब्रेरियन है वो बच्चों के लिए स्टोरीज़ भी रीड करते हैं, ठीक है। तो लाइब्रेरियन भी एक कम्युनिटी हेल्पर है क्योंकि वो बच्चों की हेल्प करते हैं, है ना, क्योंकि वो पीपल की हेल्प करते हैं बुक्स को ढूंढने में और छोटे बच्चों के लिए वो स्टोरीज़ को भी रीड करते हैं। So librarians are also community helpers. Next is postal workers. Postal workers, postal worker कहो आप या पोस्टमैन कहो, एक ही बात है, ठीक है। Postal workers sort mails to be delivered. Your letter carrier brings your letter to your house and carries the letter to where you want to send them, है ना। अब अगर आपको कहीं लेटर भेजना होता है तो वहाँ पे आपकी कौन हेल्प करते हैं? पोस्टल वर्कर्स। या अगर कहीं से लेटर आए तो वो भी हमें कौन पहुंचा के देता है? पोस्ट, पोस्टल वर्कर्स। तो पोस्टल वर्कर्स का काम क्या होता है? लेटर्स को, मेल्स को डिलीवर करवाना, उनको सही जगह पे पहुंचाना। So postal workers are also community helpers, है ना, क्योंकि वो तो हमारी हेल्प करते हैं। आज के टाइम में लेटर्स कम होते हैं यूज़, बट पहले तो बहुत ज़्यादा होते थे, है ना, बट स्टिल आज भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि आज नहीं होते, तो इसीलिए पोस्टल वर्कर्स की ज़रूरत नहीं है। आज भी बहुत सारे लेटर्स को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे कौन हेल्प करते हैं उन लेटर्स को डिलीवर करने में? Postal workers. Okay, देन टीचर्स टीचर्स कौन होते हैं? आपको तो पता है जो आपको पढ़ाते हैं। तो वो भी कम्युनिटी हेल्पर हैं, है ना? तो teachers are community helpers too. Teacher help children learn, they help children read and write, they plan projects and games. Some teachers teach art, music, mathematics and drama also. अब टीचर्स जो हैं वो भी आपके कम्युनिटी हेल्पर्स हैं, क्योंकि वो आपको लर्न करना, चीज़ों को लर्न करना सिखाते हैं, वो आपको रीड करना सिखाते हैं, वो आपको राइट करना सिखाते हैं, है ना? वो आपके लिए प्रोजेक्ट्स प्लान करते हैं, गेम्स प्लान करते हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ प्लान करते हैं। और उसके अलावा कोई टीचर्स तो ऐसे भी होते हैं जो आर्ट्स के होंगे, आर्ट एंड क्राफ्ट के, कोई म्यूज़िक का तो वो आपको म्यूज़िक सिखाएंगे, जो मैथमेटिक्स के टीचर होंगे वो आपको मैथ्स सिखाएंगे, है ना? तो ऐसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स होते हैं। तो टीचर्स भी क्या है, कम्युनिटी हेल्पर्स है, क्योंकि वो भी हमारी हेल्प करते हैं, वो हमें लिखना पढ़ना सिखाते हैं, है ना? वो हमें आर्ट एंड क्राफ्ट सिखाते हैं और बहुत सारी चीज़ें हमें सिखाते हैं, गुड मैनर्स भी हमें सिखाते हैं, ठीक है? तो teachers are also community helpers. तो आज हमने क्या क्या पढ़ा? Librarians, postal workers and teachers. तो जो हमने कल पढ़ा था वो भी मैं आपको बताऊं, फिर से एक बार रिपीट करते हैं क्या क्या पढ़ा हमने। Post police officers, doctors, fire fighters, librarians, postal workers and teachers. तो आज आप इन तीनों की रीडिंग करेंगे और आप ये कम्युनिटी हेल्पर्स को आज अपनी नोटबुक पे फिर से लिखेंगे, ठीक है? इन्हें आप लिखें और इनकी स्पेलिंग्स को आप अच्छे से लर्न करें। Okay, thank you.